ब्लैक फंगस बीमारी वर्तमान समय में बहुत चर्चा में है। इस बीमारी को अच्छे से समझने के लिए इसके लक्षणों को जानना बहुत ज़रूरी है। आज इसी पर चर्चा करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम कपिल जाखड़ है और आप देख रहे हैं news for social. Corona virus से संक्रमित होने के साथ साथ एक और भयंकर बीमारी ने भारत में दस्तक दी है। इस बीमारी को ब्लैक फंगस के नाम से जाना जाता है। इसका कोरोना वायरस से भी संबंध नज़र आता है, क्योंकि आमतौर पर देखा जाता है कि कोरोना वायरस से ठीक होने के 14 से 15 दिन बाद इस बीमारी से संक्रमित लोग ज़्यादा सामने आ रहे हैं। हालांकि कुछ लोगों में यह बीमारी कोरोना से ग्रस्त होने के दौरान भी पाई गई है। इसके साथ ही जिसको भी ये बीमारी होती है उसके गंभीर परिणाम सामने आ रहे हैं। Black Fungus के मुख्य लक्षण। Black Fungus के मुख्य लक्षणों की बात करें तो इसमें बुखार, आँखों में दर्द, खांसी, आँख की रोशनी कमज़ोर होना, छाती में दर्द, सांस का फूलना, मल में खून आना, उल्टी आना, सिर दर्द, चेहरे के किसी तरफ सूजन, मुंह के अंदर या नाक पर काले निशान, पेट में दर्द, शरीर के कुछ जगह लालिमा, छाले या सूजन इत्यादि हो सकते हैं। ब्लैक फंगस कितना खतरनाक है? ब्लैक फंगस जिसके लक्षण अभी देखने को मिल रहे हैं, यह बीमारी बहुत खतरनाक रूप ले सकती है। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस बीमारी से ग्रस्त हो जाने के बाद 50 फीसदी से लेकर पिचानवे फीसदी तक मौत का खतरा हो सकता है। इसके साथ ही इस बीमारी का इलाज भी बहुत महंगा होता है और इससे संबंधित दवाइयों की कमी के कारण भी अगर यह बड़े स्तर पर फैलती है तो इससे निपटना चुनौतीपूर्ण हो सकता है। अगर इस बीमारी के लक्षण आपके आसपास किसी में दिखाई देते हैं या आप में दिखाई देते हैं तो कोई भी लापरवाही किए बिना जल्द से जल्द किसी डॉक्टर से संपर्क करें और जल्द से जल्द इसका इलाज कराना शुरू करा दीजिएगा। इस बीमारी में शुरू में की गई लापरवाही के बहुत ही भयंकर परिणाम सामने आ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नमस्कार।